संतों ने दो तीन तीन बाते कहीं हैं कि संसार में भगवान का भजन न करो यदि संसार से जाना ही न हूँ तो तो जाना पड़ता है दूसरी बात की है कि मत करो भगवान का भजन यदि जो कुछ आपके पास है वो साथ ले जाना है तो ये भी मुम्किन नहीं है तिसरी बात करिये भगवान का भज़वन मत करो यह दुबारा आपका जनम होए और जो कुछ आप यहां बना गए हैं उसके दुबारा आकर मालिक हो जाएं तो ये भी स्रिष्टि करम में संभव नहीं है इसलिए सुक शांती के लिए रिशियों मुनियों संतों का ये जो अनुभव रहा है वेडशास्त्रों का जो जो ज्यान रहा है संतों की बाणी को जो ज्यान रहा है वो यही है कि शुब करम करते करते इश्वर में ध्यान कुछ साथ नहीं ले जाना है मिला रहेगा रेमन ये दो दिन का मिला रहेगा कहता है दौलत आएगी मेरे काम ये तो बता धन खुआ है किसका घुलाम ये तो बता धन हुआ है किसका घुलाम समझा गए उपदेश हरिष्चंद्र कृष्णराम समझा गए उपदेश हरिष्चंद्र कृष्णराम दौलत तो नहीं रहती रहता है सिर्फ नाम छूटेगी दौलत यहीं की यहीं पर तेरी कमर में न जेला रहेगा रेमन ये दो दिन का मेला रहेगा रेमन ये दो दिन का मेला रहेगा रेमन ये दो दिन का मेला रहेगा किस काम का उंचा मेल तू बनाएगा रत हाथियों का जुन्द किस काम आएगा तू जैसा आया था वैसा ही जाएगा तेरे सफर में सवारी की खातिर कंधों पे ठठरी का ठेला रहेगा कंधों पे ठठरी का ठेला रहेगा रेमन ये दो दिन का मेला रहेगा कायम ना जग का ग्हमीला रहेगा कायम ना जग का धमीला रहेगा एमन ये जो दिन का साथी है मित्र गंगा की जल बिंदू पान तक साथी है मित्र गंगा की जल बिंदू पान तक अर्ध आंग नी बढ़े गिट के वल मसान तक परिवार के लोग चलेंगे एवल शम शान तक बेटा भी हक निभाएगा तो सिर्फ अगनी जान तक इससे तो आगे भजन ही है साथी हरी के भजन बिन अकेला रहेगा रेमन ये दो दिन का मेला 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 रहेगा